Hello, oh my God! Microsoft Access सीख में किस सेरी में, मैं पुर आपका स्वादव करता हूँ और आज की ये विडियो है Microsoft COB आप देखते हैं यहां पर दो टेबल्स बनी है यह टेबल 1 है और यह टेबल 2 है और यह Microsoft Texas का 2007 WordPress है तो इसमें हम अगर काम करना है जैसे दिखिए इस तरह का डेटा अगर आप बनाना के तो जहां पर देखते हैं यहां पर यह कुछ इस तरी कि कि हमें फिल किया है सारे रिकॉर्स को जिसमें आपको student ID दिखेज़ेगी जहां पर name of student दिख रहोगा और यहां पर class दिख रहा है ठीक है इसके data time पी आपको नज सेम रखना होता है और data time भी सेम होना चलिए तो यहां पर मैंने नंबर रखा हुआ है ठीक है आप चाहाँ आटो नंबर रखीजिए चाहाँ नंबर रखीजीए ठीक है तो यहां पर यहां पर यह करके और पर यहां पर रजिस्ट्रेशन आइडी में फिल्व कर देता हूं और बाकी student ID तो सेम रहेगा वही वाला और यहां पर आएगा admission number फिक है तो यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर डालना है सब्सक्रेशन आइडी तो यहां पर 3 कर देते हैं और यहां पर student ID आएगा 3 ठीक है और यहां पर जो है है registration ID आप देखी सकते हैं और student ID आप admission number यहां पर आपको देखना है तो यहां पर देख सकते हैं यह कुछ इस तरीके तो होता चला जा रहा है लेकिन कभी कभी क्या जरूरत पर जाती है हमें कि हम इसमें तो duplicate value नहीं चाहते मतलब इसे तो हमने primary की बना दिया तो यह तो duplicate रह से इस तरह की entry पास करना चाहें अगर कॉप्टर हम बना रहे हैं और बनाते समय यह entry पास कर दी हमने तब तो मुसीबत हो जाएगी हमारे लिए है कि नहीं यहां पर देखिए यह entry तो पास हो गई नीचे index का एक option मिलता है जिसमें आपने लिख रखा है yes duplicate okay यह select है लिख नहीं रखा है बलकि यह select है तो यहां पर yes no duplicate कर दीजेगा और जैसी आप no duplicate करेंगे न तो यह duplicate एक्टर थी नहीं करेगा ठीक है और यही काम सेम आपको admission में भी करना है तो admission में चले जाएए और यहा यहां पर भी yes no duplicate वाला option आप select कर लेते हैं तो यहां पर no है तो यहां पर yes no duplicate कर देते हैं यह हो गया तो अभी इसमें भी duplicate value अलाव नहीं करेगा तो अब यहां पर duplicate value डाल सकते है क्या किसी में भी किसी field में आप duplicate value नहीं डाल सकते है भले आपने primary की बनाया हूँ या ना बन सकते हैं तो यहां पर देखी यहां पर 5 किया हमने और यहां पर admission number डाल दिया हमने तो यहां पर यह हो गया अब एक बार duplicate value डाल के देखते हैं ठीक है यहां पर तो duplicate डाल नहीं सकते हैं यहां पर तो हो सकता है न तो यहां पर कर दिया हमने और यहां पर करने के बाद यहां पर duplicate नहीं डालते हैं यहां पर यह वह वे है यह वो तरीका है जिससे आप duplicate value को अवाइड कर सकते हैं हटा सकते हैं तो अगर किया कहेंगे इसे हम कंपोजिट की कहेंगे ठीक है यह तो प्रामरी की हो गई और अगर डुप्लिकेट आता है तो फॉरेंट की हो जाएगा और ये क्या कहलाएगा ये कहलाएगा आपका क्या बोलेंगे से अब दोनों के बीच में रिलेशन सिप आप आने के साथ प्रियेट चारा सकते हैं अब कि यह डुप्लिकेट वैल्यू कह रहा है बार बार तो यह आपको हटाना पड़ेगा ठीक है तो यहां पर देख सकते हैं यह कुछ तरीके से आ रहा है और यहां पर भी दूप्लिकेट वैली हो गया है देखिए यह चीज़ एडमिशन नंबर में भी आप डूप्लिकेट नहीं डाल सकते हैं कुछ भी डाले लिकिन डूप्लिकेट नहीं होना चीए तो अभी एकसेप्ट कर गया और इन दोनों को सेव करके और एक बार चला लेते हैं तो यहां स यहाँ पर स्थूडेंट आइडी का रेलेशनसिप्स करवा दीजिए और यहां यह तीनों पर टिक कर दीए तो यह वन तूवन रेलेशनसिप यहां पर प्राइमरी की जैसी चीज़े रख करके या कंपोजिट की रख करके तो आप बना नहीं सकते नहीं तो यहां पर जब सब्सक्राइब? पर यहां पर यह वहां टु मेनी रिलेशन सिफ है लेकिन अभी हम क्या करेंगे यह तो फुर्ट तो टेबल को खुर्ट करना हो जिसकी वैसे यह करना हो तो इसके लिए पहले तो इसको क्लोज करना होगा क्योंकि यहाँ पर अगर हम इस तरीके से करते हैं तो यहां पर यहां पर जाकर करके और यह यहां पर नीशी आएंगे तो आप देखेंगे यह लुडिकेट में भी आप और यहां पर टो में यहां पर ढ। यहां पर इसको रखा यहां यहां पर यहां यह व तो यहां पर अगर हम जाते हैं तो यहां पर आपको प्लस का निशान दिखाई पड़ेगा और यहां से जाकर कि आप देख सकते हैं रजिस्टेशन अब दिखिए इसमें फाइदा क्या है यहां पर टूरेंट आईडी आपको मिले जा रहे हैं यह पहले टेबल से दूसरा ने सब्सक्राइब करेंगे तो मैंने आप टेबल ओपर रखेंगे तो माइक्रोफ एक्सेशन सिक्रीट ही नहीं करावाईगी ठीक है अगर आप टेबल ओपर रखेंगे तो अगरे तो टेबल को बंद कर दिए ठीक है और रिलेशन सिप में दो कॉमन फिल्ड का होना भी जरूरी है ठीक है कौन-कॉल सा जैसे माली जी यहां पर टूरेंट आईडी और स्टूरेंट आईडी के बीच में रेलेशन से प्रीट करा है तो देखिए यहां पर अगर आगे काम कर पाएंगे सही से और रिलेशन से ब्यूर्ट कर पाएंगे ठीक है तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो शेयर जरूरी जरूरी जेगा और साथी साथ हमारे जिसका नाम सब्सक्राइब बना न भूलिएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा थेंक्यू फर वोचिंग इस वीडियो